नमस्कार दोस्तों, आज का पूरा video HDFC bank personal loan का होगा। इस वीडियो में जानेंगे कैसे हम HDFC personal loan online apply कर सकते हैं, HDFC personal loan कैसे लेना है, HDFC personal loan का फीचर्स, बेनिफिट क्या क्या होगा, eligibility कैसा होगा, चार्जेस किस प्रकार का लिया जाएगा, लेटेस्ट रेट ऑफ Interest क्या चल रहा है और उन सभी पे लगाए गए टर्म्स एंड कंडीशन को भी समझेंगे। फिर एक सवाल है कि ठीक है, डिटेल जानने के बाद हम loan अलग-अलग अमाउंट का loan अप्लाई कर देते हैं, लेकिन loan अप्लाई करने के बाद, loan लेने के बाद कल को हमारा मंथली ईएमआई कितना होगा, तो इसे हम लोग प्रॉपरली कैलकुलेटर से समझेंगे कि loan लेने के बाद कल को मंथली ईएमआई कितना होगा। कहने का मतलब कि HDFC personal loan से रिलेटेड सब कुछ जानेंगे इसी एक वीडियो में। तो ऐसे और उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, HDFC bank अपने personal loan के मामले में कहता है कि अचानक किसी भी व्यक्ति को अर्जेंटली नीड हो पैसों की, अगर personal loan की अचानक उन्हें आवश्यकता आन पड़ी, हो सके घर के शादी विवाह के लिए पैसे चाहिए हो, या फिर हो सके उन्हें घर के बाहर छुट्टियां मनाने जा रहे हो वो उनके लिए पैसे चाहिए हो, या फिर घर के रिपेयर के लिए पैसे चाहिए हो, या फिर अचानक मेडिकल एक्सपेंस हो उसके लिए पैसे चाहिए हो, किसी भी तरह के जरूरत के लिए आप HDFC bank से 40 लाख तक का personal loan ले सकते हो with fast processing, minimum documents और बहुत ही कम रेट ऑफ Interest. लेकिन उसके लिए सभी लोगों को छोटा सा eligibility क्राइटेरिया पूरा करना होगा। अब eligibility को लेकर बैंक कहता है कि जो भी व्यक्ति HDFC personal loan लेने आ रहे हैं उनका सैलरीड पर्सन होना जरूरी है। अब ऐसा नहीं है कि सेल्फ एम्प्लॉयड को personal loan नहीं मिलेगा, जी नहीं, बल्कि उनके लिए अलग कैटेगरी रखा गया है, उन्हें भी personal loan ही मिलेगा। लेकिन इस कैटेगरी के लिए आपका सैलरीड पर्सन होना जरूरी है, जिसमें पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉय हो सकते हैं या फिर किसी भी तरह के गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो सकते हैं। पर हां, आपका जॉब जो है एटलीस्ट 1 से 2 सालों से कंटिन्यू होना चाहिए। नेट मंथली इनकम कम से कम 25,000 या उससे ज्यादा रहे। कस्टमर का एज मिनिमम 21 ईयर यानी कम से कम 21 ईयर से लेकर ज्यादा से ज्यादा 60 साल तक रह सकता है at the time of loan maturity, मतलब कि 21 साल के बाद आप कभी भी loan ले सकते हो, ठीक है जी। लेकिन रिटायरमेंट तक सारे पैसों का रीपेमेंट कर देना है, ऐसा टाइम चुनना है। फिर इन सभी के अलावा अगर आप लोग का सिबिल 650 या 700 से प्लस रहता है और अगर इन सारे कंडीशन से आप एग्री रहते हो तो HDFC personal loan के लिए आसानी से एलिजिबल हो जाओगे। फिर डॉक्यूमेंट्स के रूप में किन किन चीजों की जरूरत होगी उसे आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, जैसे कि आइडेंटिटी प्रूफ जो हो गया, आइडेंटिटी प्रूफ में क्या क्या चाहिए, लास्ट 3 मंथ का स्टेटमेंट चाहिए, सैलरी स्लिप हो गया, ये सब सारा जो डॉक्यूमेंट्स है उसे आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। चलिए eligibility क्राइटेरिया समझने के बाद अब हम ये जानते हैं कि HDFC personal loan apply कैसे करना है। तो भैया इसका 2-3 तरीका है। पहला मोबाइल बैंकिंग ऐप है जो बहुत ही आसान है। दूसरा ऑफलाइन ब्रांच विजिट करके आप अप्लाई कर सकते हो। इसमें मैं समझता हूं कि अगर आप ऑफलाइन ब्रांच विजिट करके अप्लाई करते हो ना, और अगर आपका रिलेशन अच्छा रहता है HDFC bank से, तो बहुत ही कम रेट ऑफ Interest पे ज्यादा से ज्यादा loan के लिए आप एलिजिबल हो गए। और तीसरा तरीका है ऑनलाइन प्रोसेस। इसके लिए आपको इस पेज पे आना होगा। यहां आप लोग सैलरीड हो या सेल्फ एम्प्लॉयड उसे सेलेक्ट करना है। फिर HDFC में अकाउंट है या नहीं उसे सेलेक्ट करना है, एचडीएफसी से रिलेशन है या नहीं उसे सेलेक्ट करना है, तब जाकर सभी लोगों का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। यहां अपना मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू करना है। फिर उसके बाद मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी जाएगा उसे यहां वेरीफाई कर लेना है उस ओटीपी को एंटर करके। उसके बाद बैंक कहेगा कि personal loan अप्लाई करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिलता है। पहला ऑप्शन ई केवाईसी का, मतलब सब कुछ घर बैठे बैठे कंप्लीट हो जाएगा और loan अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। और दूसरा ऑप्शन है नियरेस्ट ब्रांच विजिट करके केवाईसी करवाने का, जिसमें फॉर्म फिलअप जो ऑनलाइन होगा, फॉर्म फिलअप जो होगा वो तो ऑनलाइन होगा, लेकिन एलिजिबल होने के बाद बैंक का एम्प्लॉय आपसे संपर्क करेगा, केवाईसी करेगा, तब जाकर loan अमाउंट आपके अकाउंट में आएगा। तो आप किस ऑप्शन को चुनना चाहते हो उसे चूज करके कंटिन्यू कर देंगे। फिर उसके बाद पर्सनल डिटेल, इंप्लॉयमेंट डिटेल के साथ साथ कुछ और एडिशनल डिटेल आपको एंटर करके फॉर्म को सबमिट कर देना है। Then KYC complete होने के बाद सभी लोगों के अकाउंट में loan अमाउंट आ जाएगा। अच्छा, अब सवाल आता है कि ठीक है loan हम अप्लाई कर लेंगे, लेकिन बात है कि HDFC personal loan में हमें फीचर्स क्या-क्या मिलेगा, आखिर क्यों हम HDFC personal loan लें। तो भाई साहब बैंक कहता है इस मामले में कि कोई भी व्यक्ति हो, अगर मेरा eligibility क्राइटेरिया पूरा करके यहां तक आता है तो हम उन्हें 40 लाख तक का personal loan दे सकते हैं विद फास्ट प्रोसेसिंग। मतलब कम से कम 50,000 का loan तो आपको लेना ही होगा। अगर आप एचडीएफसी से loan के लिए एलिजिबल हो गए और loan लेने आते हो तो कम से कम 50,000 का loan तो आपको लेना ही होगा, और ज्यादा से ज्यादा आपके eligibility को देखते हुए 40 लाख तक का personal loan आपको मिल सकता है, जिसका रेट ऑफ Interest 10.5% से स्टार्ट होकर मैक्सिमम 25%, 24% तक जा सकता है। इसमें जितना अच्छा आपका सिबिल होगा, जितना अच्छा इनकम होगा, उतना ही कम रेट ऑफ Interest चार्ज किया जाएगा। इसके बाद रीपेमेंट को लेकर बैंक कहता है अगर आप रीपेमेंट करने का ऑप्शन चुनोगे ना तो आपको चुनना होगा कम से कम 3 महीने से लेकर ज्यादा से ज्यादा 72 महीने का समय आपको चुनना होगा। मतलब कि कम से कम 3 महीने में भी आप loan का रीपेमेंट कर सकते हो और ज्यादा से ज्यादा 72 महीने का समय आप चुन सकते हो। इसके बाद अगर कस्टमर का मन हो तो loan के साथ साथ 8 लाख तक का पर्सनल एक्सीडेंट कवर और 1 लाख तक का क्रिटिकल इलनेस कवर भी ले सकता है, लेकिन ये कोई जबरदस्ती नहीं है। अगर बैंक वाले कहते हैं कि आपको लेना ही होगा, ये कोई जबरदस्ती नहीं है, आप लेना चाहो तभी लो। फिर इसके बाद मिलता है बैलेंस ट्रांसफर ऑफ loan की फैसिलिटी। अगर आपका loan कहीं दूसरे बैंक में चल रहा है और आप एचडीएफसी में लाना चाहते हो तो बिल्कुल लो Interest पर ला सकते हो, कम रेट ऑफ Interest चार्ज किया जाएगा नॉर्मल लोगों से। फिर ना तो ज्यादा डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी और ना ही सिक्योरिटी और गारंटर का डिमांड बैंक आपसे करेगा। इसके अलावा एक और फीचर है कि अगर कोई वुमेन personal loan लेने आती है यहाँ तो उन्हें रेट ऑफ Interest में एक्स्ट्रा कंसेशन दिया जाएगा। अब हम लोग डिस्कस करते हैं फी एंड एक्स्ट्रा चार्जेस को। तो सबसे पहले बैंक के तरफ से प्रोसेसिंग फी आपसे लिया जाएगा। अप टू 5000 तक का प्रोसेसिंग फी बैंक आपसे चार्ज करेगी अगर आप loan लेते हो तब। रेट ऑफ Interest जो है, रेट ऑफ Interest 10.5% से स्टार्ट होकर मैक्सिमम 24% तक जाएगा। इसमें जितना अच्छा आपका क्रेडिट स्कोर होगा, जितना अच्छा इनकम होगा, उतना ही बेनिफिट आपके लिए है, ठीक है जी।
इसके बाद delay charge 18% per annum on overdue, premature closure 2% से लेकर 4% तक का, इसी तरह से कुछ और चार्जेस है जिसे आप लोग यहां स्क्रीन पे देख सकते हो। अब हम लोग ईएमआई कैलकुलेटर से अलग-अलग अमाउंट और Interest के जरिए हर महीने के ईएमआई को समझेंगे। जैसे मान लिया जाए कोई व्यक्ति 1 लाख का लोन लेता है HDFC bank से एक साल के लिए, जिस पर हम रेट ऑफ Interest रखते हैं साढ़े ग्यारह परसेंट। चूंकि स्टार्टिंग रेट ऑफ Interest है तो कोई भी बैंक किसी को लोन नहीं देगा, तो एचडीएफसी भी नहीं देगी। तो एक साल में साढ़े ग्यारह परसेंट के हिसाब से 1 लाख के बदले एक लाख छह हजार तीन सौ चौवालीस रुपए बैंक में पे करना होगा, जहां हर महीने का ईएमआई होगा अठासी सौ बासठ रुपए, eighty eight hundred sixty two रुपए। इस 1 लाख के अमाउंट को अगर कोई 2 साल के लिए ले, अगर कोई बंदा कहे कि नहीं मुझे एक नहीं 2 साल के लिए लोन चाहिए, ठीक है, तब हर महीने का ईएमआई होगा छियालीस सौ चौरासी रुपए, यानी कि छियालीस सौ चौरासी, छियालीस सौ चौरासी रुपए कर करके आपको 24 महीनों तक टोटल बैंक में एक लाख बारह हजार चार सौ सोलह रुपए पे कर देना है। देखिए इस छोटे छोटे फासले को आप समझते चलिए। अब जैसे कि मैंने एक साल के बजाय 2 साल किया तो Interest अमाउंट बढ़ गया। वही मेरा कहने का मतलब है कि जैसे जैसे टेन्योर बढ़ेगा वैसे वैसे Interest अमाउंट भी बढ़ता जाएगा। अब अगर मान लिया जाए कोई व्यक्ति 3 लाख का लोन अमाउंट 4 साल के लिए लेना चाहता है, जिसका कि रेट ऑफ Interest हम रखते हैं 12%, उस व्यक्ति के हर महीने का ईएमआई होगा फिर 7,900 रुपए, यानी कि अगर 4 साल तक हर महीने 7,900, 7,900 करके पे करते हैं तो टोटल तीन लाख उनासी हजार दो सौ रुपए बैंक में पे करना होगा। इन 4 सालों में हमें एक्स्ट्रा कितना देना पड़ा, तो उनासी हजार दो सौ रुपए आपको एक्स्ट्रा देना पड़ा इन 4 सालों में, अगर आप इस रेट ऑफ Interest में इतने सालों के लिए 3 लाख का लोन लेते हैं तब। फिर वही अगर कोई 6 लाख का लोन लेता है 5 साल के लिए HDFC bank से, इस बार का रेट ऑफ Interest हम रखते हैं 12.5%, यानी कि 12.5% का रेट ऑफ Interest रखते हैं, तब 5 सालों तक हर महीने का ईएमआई होगा तेरह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए, यानी तेरह हजार चार सौ निन्यानवे, तेरह हजार चार सौ निन्यानवे ऐसा करके 5 साल में टोटल आठ लाख नौ हजार नौ सौ रुपए से एक्स्ट्रा आपको बैंक में जमा करना है। कहने का मतलब कि अगर आपने 6 लाख का लोन लिया है तो 2 लाख से भी ज्यादा आपको Interest भरना पड़ेगा, यानी 6 लाख और 2 लाख टोटल 8 लाख से भी एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा बैंक में। अब आप लोग हमें कमेंट में बताओ कि कितने कितने अमाउंट का एग्जांपल डिटेल में आपको जानना है, या तो वही जवाब दे दिया जाएगा या फिर एक सेपरेट वीडियो बना दिया जाएगा उतने उतने अमाउंट का, या फिर इस कैलकुलेटर पेज का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप खुद चेकआउट कर सकते हो। तो ये पूरा डिटेल था दोस्तों HDFC bank personal loan का। हमें उम्मीद है कि आपने HDFC personal loan का पूरा डिटेल अच्छे से जाना होगा, अच्छे से समझा होगा। अब ये डिसाइड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए कि HDFC personal loan लेना है या नहीं लेना है, या फिर किसी और बैंक से आपको personal loan लेना है। तो इस तरह का डिसाइड करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर फिर भी कोई सवाल हो या कोई प्रॉब्लम हो इस वीडियो से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट पे पूछ सकते हो। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और यह वीडियो उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।